नमस्कार। उत्तर प्रदेश आयुर्विज्ञान विश्वविद्यालय ने नर्सिंग ऑफिसर के पदों के लिए ऑनलाइन आवेदन मांगा है। उम्मीदवार UPUMS की ऑफिशियल वेबसाइट upums.ac.in पर जाकर अप्लाई कर सकते हैं। इन पदों पर सिलेक्शन कंप्यूटर आधारित टेस्ट सीबीटी स्कोर के अनुसार मेरिट के बेस, बेसिस पर किया जाएगा। योग्य उम्मीदवारों को UPUMS द्वारा ऑनलाइन या ऑफलाइन मोड में सर्टिफिकेट के मल्टी लेवल डॉक्यूमेंट्स के लिए पेश होना होगा। पदों की संख्या जान लीजिए 600 है। आवेदन की शुरुआती तारीख 19 मई 2023 थी। आवेदन की आखिरी तारीख 8 जून 2023 है। उम्मीदवारों के पास किसी भी भारतीय नर्सिंग परिषद या राज्य नर्सिंग परिषद द्वारा मान्यता प्राप्त संस्थान या विश्वविद्यालय से नर्सिंग ऑनर्स में बीएससी की डिग्री होनी चाहिए। साथ ही राज्य या भारतीय नर्सिंग परिषद के साथ नर्स और मिडवाइफ के रूप में रजिस्टर्ड होना चाहिए या मान्यता प्राप्त संस्थान या बोर्ड या परिषद इंडियन नर्सिंग काउंसिल से जनरल नर्सिंग मिडवाइफरी में डिप्लोमा होना चाहिए। राज्य या भारतीय नर्सिंग परिषद में नर्स और मिडवाइफ के रूप में रजिस्टर्ड भी होना चाहिए। शैक्षिक योग्यता प्राप्त करने के बाद न्यूनतम 50 बिस्तर वाले अस्पताल सक्षम जिला चिकित्सालय प्राधिकरण के साथ रजिस्टर्ड में दो वर्ष का अनुभव होना चाहिए। सैलरी के बारे में जान लीजिए। उम्मीदवारों को पे मैट्रिक्स में लेवल सेवन के तहत चौवालीस हज़ार नौ सौ से एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ रुपये सैलरी दी जाएगी। एज लिमिटेशन के भी बारे में जान लीजिए। इन पदों पर आवेदन करने वाले उम्मीदवारों की उम्र 18 से 40 वर्ष के बीच होनी चाहिए। उम्मीदवारों के उम्र की गिनती 1 जनवरी 2023 से की जाएगी। साथ ही एज लिमिटेशन में नियमानुसार छूट भी दी जाएगी। तो मित्रों, आपने देखा कि नर्सिंग ऑफिसर के लिए ये जो वैकेंसी निकली हुई है, इसमें आपको इसके अधिकृत वेबसाइट नंबर जो बताया गया है उस वेबसाइट नंबर पर जाके पहले इसकी जांच पड़ताल कर लें और उसके बाद इसको अप्लाई करें। इति शुभम। मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट जरूर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।